नमस्कार, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे rajasthan में चल रही सियासी घमासान की। जिस तरह से rajasthan में लगातार सियासत गर्माती हुई दिखाई दे रही है, यहाँ पर दो ऐसे गुट हैं जिनमें लगातार जुबानी जंग हो रही है। अब ये गुट है, एक और है गहलोत गुट, यानी कि rajasthan के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और उनका खेमा, तो वहीं दूसरी ओर जो गुट है वो है पायलट गुट, जो कि rajasthan के पूर्व डिप्टी सीएम है और उनका खेमा है। अब यहाँ पर जहां एक ओर सचिन पायलट का मुद्दा है कि कांग्रेस को एक बार फिर से rajasthan में रिपीट किया जाए, तो वहीं दूसरी ओर अशोक गहलोत का मुद्दा है कि किसी भी तरह से सत्ता और कुर्सी को बचाया जाए। अब ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि कांग्रेस के हाई कमान किसके पक्ष में अपना फैसला सुनाएंगे। बता दें, जिस तरह से बीते गुरुवार को सोनिया गांधी से सचिन पायलट और अशोक गहलोत दोनों ने मुलाकात की। दोनों की मुलाकात के बाद काफी ऐसे बयान आए जिसके चलते फैन यहाँ पर जो भी इनके यहाँ पर कह सकते हैं कि जनता कंफ्यूज हो रही है। जहां एक और अशोक गहलोत ने अपनी ताजपोशी, अपनी सत्ता को लेकर अंतिम फैसला सोनिया गांधी पर छोड़ दिया, तो वहीं दूसरी ओर सचिन पायलट जिस तरह से सोनिया गांधी से मुलाकात के बाद निकले और जिस तरह से कांग्रेस के रिपीट होने का दावा करते हुए नजर आए, तो उनकी खुशी अलग दिखाई दे रही है। लेकिन सस्पेंस अभी भी बरकरार है, जहां एक और अध्यक्ष पद को लेकर यहां पर अब खड़गे और थरूर, यानी कि शशि थरूर और मल्लिकार्जुन खड़गे के बीच में जंग हो रही है कांग्रेस के नए अध्यक्ष को लेकर, तो वहीं दूसरी ओर rajasthan की सत्ता को लेकर अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच जंग हो रही है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं सोनिया गांधी काफी ज्यादा मुश्किलों में घिरी हुई हैं। अब आखिरकार दो ऐसे मुद्दे जो कहीं ना कहीं कांग्रेस का भविष्य या तो बना सकते हैं या बिगाड़ सकते हैं, इसी वजह से सोनिया गांधी ने अब दोनों मुद्दों पर इस तरीके से सस्पेंस बना दिया है और अब ये सस्पेंस केवल कुछ घंटों का ही है। जल्द ही इस पर सोनिया गांधी अपना अंतिम फैसला भी दे देंगी। लेकिन इसे लेकर आपकी क्या राय है कि आखिरकार किसके पाले में जाएगी जीत और किसे मिलेगी करारी हार? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर रखिएगा। ऐसी ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life। नमस्कार।